रासमन्द में भाजबा भी एक्सन में लोगसबा चुनाव को लेकर कलस्टर प्रभारी नेली बेठक लोगसबा चुनाव को लेकर रासमन्द कलस्टर प्रभारी प्रसन कुमार मेहता ने लोगसबा क्षेतर के प्रमुक पदादिकारी भाजबा के कारिकरता विधायकों के सेयोजक नर्बदा संकर पालिवाल ने बताया कि कलस्टर प्रभारी प्रसन कुमार महता ने लोगसबा चुनाव की तैयारियों को लेकर सभी पतादीकारियों को एकजूट होने के निर्देश दिये महता ने आफ़ान किया कि मोदी सरकार की जन कल्यानकारी योजनाओं को घरगर तक पहुँचाए साथ ही बेटक के प्रारम में भाजबा जिला प्रभारी विरेंदे सिंग चोहान और जिला इदेख समान सिंग भारत ने प्रभारी महता का मेवारी पगड़ी पहना कर अभी नं और ज्यादा से ज्यादा लोगों समर्थन पार्टी के प्रती लेना है और इसको लेकर अभी से तैयारी सुरू होनी चाहिए इस दोरान जिला प्रभारी विरेंदे सिंग चोहान और जिलादेक्स भारत ने बेटक को संबोधित किया और रासमन जिले की पार्टी गतिविद से अफगत कराया इस दोरान कुंबलगट विदायक सुरेंदर सिंग राठोर नातद्वार विदायक विश्वरा सिंग मेवार भीम विदायक हरी सिंग रावत ब्यावर विदायक संकर सिंग रावत जिला महमंत्री हाजे सोनी लोगसबा पालक बंसिलाल खटीक नंदलाल सिं अद्यक्स मादव चोधरी देवगट के कुल्दिप सिंग्ताल देवगट नगरपलिका के अद्यक्स सोबालाल रेगर सहीत बड़ी तादात में भाजपा के पदादिकारी मौजोद थे इस दोरान भाजपा द्वारा रासəमन्द में लोकसवा चुनाव को लेकर भाजपा के चुनाव कारले का सुभारम भी कलश्टर परभारी प्रसन गुमार मेहता द्वारा फिता काटकर किया गया। मुक्रूप से लोगसवा चुनाव को लेकर भाज़पा द्वारा प्रदेश वर में विशेस चुनाव कारले सुरू किये गए हैं ताकि उन कारले को इमादियम से बूत इस्तर तक की कार्यकरताओं को जोड़ा जा सके और केवल चुनाव पर विशेस फोकस किया जा सके मीडिया सह सहियोजग नर्वदा संकर पालिवाल ने बताया कि प्रदेश नेत्रतु द्वारा प्रतेग लोगसवा मुख्याले पर कारले खोले जा रहे हैं और इसी कड़ी में राजसमंद में भी चुनाव कारले का सुभारम किया गया इस दोरान जिला संक्ठन प्रभारी स्विरेंदर सिंग चुहान जिलादेक समान सिंग बाराट सहीत कई जन प्रतिनेदी भाजपा के पदाधिकारी मौजूद थे दमारुती नंदन ग्राइन नाथद्वारा सित एक मात्र अल्ट्रा लग्जिरियस फाइट स्टार होटेल राजसमंद जिले की एक मात्र फाइट स्टार होटेल दमारुती नंदन ग्राइन में भोजन की स्वादिश्ट थाली अब सिर्फ दो सो नभ्भे रुपे में श्रिनाची की नगरी नाथद्वारा में इस सुनेरे अवसर का आनंद अवश्य उठाएं